अगर आपको पुरानी से पुरानी kabj है या अगर आप अपने पेट को बहुत अच्छे से साफ करना चाहते हैं, अपनी बॉडी को अंदर से एकदम क्लीन करना चाहते हैं, तो आज का मेरा ये नुस्खा आपके बहुत काम आने वाला है। बहुत सारे लोग पेट साफ करने के लिए, kabj दूर करने के लिए ना जाने कितने तरह के चूरन खाते हैं। आपको पता भी है कि वो चूरन हमारे लिए कितने ज्यादा नुकसानदायक होते हैं। सिर्फ उसमें इंग्रेडिएंट पढ़कर ही आप सोचते हैं कि वो हमारे लिए बहुत फायदेमंद है और आप उसको लगातार कई सालों तक खाते रहते हैं, जिसकी वजह से आपको चूरन की लत लग जाती है। जिस दिन आप चूरन खाते हैं उस दिन आपका पेट साफ होता है और जैसे ही आप चूरन खाना बंद कर देते हैं तो आपको दोबारा से kabj की शिकायत हो जाती है। तो आज का मेरा ये नुस्खा आपकी पुराने से पुरानी kabj को दूर कर देगा, आपके पेट को अच्छे से साफ कर देगा। क्योंकि जब हमें kabj होती है तब हमारा शरीर अंदर से एकदम से गंदगी से भरने लगता है, क्योंकि जो हम खा रहे हैं अगर वो गंदगी बाहर नहीं निकलेगी तो वो हमारे शरीर में ही तो सड़ने लगेगी ना। और जब जो चीज हमारे शरीर में सड़ेगी वो सिर्फ शरीर में आपके बीमारियां ही देगी। जब बीमारियां देगी तो सबसे पहले आपको आपके फेस पर पिंपल्स आने शुरू हो जाएंगे, आपका ब्लड एकदम इम्प्योरीफाई हो जाएगा, आपके शरीर में टॉक्सिन्स जमा हो जाएंगे, आपके फेस पर समय से पहले बुढ़ापा आएगा, आपके बाल समय से पहले झड़ने शुरू हो जाएंगे। इसके साथ साथ आपके लिवर पे फैट आ जाएगा, आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, आपके शरीर में फैट बढ़ने लगेगा, ब्लॉटिंग की, गैस की, ये सारी समस्याएं आपको फेस करनी पड़ेगी और आपके शरीर में वात का प्रभाव बढ़ जाएगा, जिससे कि आपको फ्यूचर में हड्डियों से जुड़ी समस्याएं होने लगेंगी। हड्डियों में दर्द, मांसपेशियों में सूजन, जकड़न, ये सारी तकलीफें हमें फेस करनी पड़ती है जब हमारा पाचन तंत्र बिगड़ जाता है, kabj होने लगती है, जब जो मल हमारे शरीर से बाहर आना चाहिए जब हमारे शरीर में सड़ने लगता है। तो हमें क्या करना है, इस kabj को दूर करना है। और kabj को दूर करने का इतना ही अच्छा नुस्खा बताऊंगी मैं आपको कि आपको बहुत ही जल्दी इंस्टेंट रिजल्ट देगा। लेकिन उसके लिए अगर आप मेरे चैनल पर पहले नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं दो छुआरों का। छुआरा बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, स्पेशली बूढ़े लोगों के लिए और बच्चों के लिए जो बहुत ज़्यादा बूढ़े हो जाते हैं, उनको बार बार जब वो वॉशरूम जाना पड़ता है या पेशाब की जब समस्या होती है तो उनको पता नहीं लग पाता और उनका बिस्तर में पेशाब निकल जाता है। तो ऐसे में अगर वो इस दूध का सेवन करेंगे तो उनको ये बिस्तर में जो पेशाब करने की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी, वो अपने बाथरूम को कंट्रोल कर पाएंगे। तो आप ये दूध बच्चों को भी दे सकते हैं और बूढ़े इंसानों को तो जरूर दे, ठीक है ना, उनके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। दूसरा इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है कि जिन गर्ल्स या लेडीज को मंथली प्रॉब्लम में यानी पीरियड्स प्रॉब्लम में बहुत पेन होता है, असहनीय दर्द होता है, तो उससे उनको बहुत ज्यादा राहत मिलेगी। और अगर आप छुआरे का सेवन करते हैं तो ये आपके डाइजेशन को बूस्ट करता है, kabj एसिडिटी को खत्म करके आपको अच्छे से फ्रेश कर पाता है, तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। इसके साथ साथ ये हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बहुत अच्छा रखती है। बॉडी में हमारे खून के जो क्लॉट्स होते हैं, जो खून गाढ़ा हो जाता है, वो उसको गाढ़ा नहीं होने देती। आपके शरीर के लिए यानी आपकी हड्डियों के लिए, आपके दांतों के लिए बहुत फायदेमंद है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आपकी हड्डियों में अगर कट-कट की आवाज आती है या गठिया है तो वो भी इससे दूर हो जाएगा। आपके माइंड के लिए बहुत अच्छी है, मतलब ओवरऑल बॉडी के लिए छुआरा जो है वो बहुत ही ज्यादा बेहतरीन ऑप्शन है।
दूसरा इंग्रेडिएंट है अंजीर। अंजीर में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम पाया जाता है, जो आपकी हड्डियों की कमजोरी को दूर करता है, उनको स्ट्रॉन्ग करता है और साथ साथ ये आपके बीपी को यानी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। अगर आपको एस्थमा है तो उसके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है अंजीर। इसके साथ साथ अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो उसमें आयरन बहुत ज्यादा पाया जाता है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर में खून की कमी दूर हो जाएगी। और हमारा मेन चीज जो हमारा पेट है, पाचन तंत्र, उसको ये बहुत दुरुस्त करता है। आपको kabj होना, पेट फूलना, गैस बनना, खट्टी डकारें आना, ये सारी तकलीफों को बिल्कुल जड़ से ये खत्म कर देता है। इसमें फाइबर बहुत ज्यादा होता है तो ये आपके शरीर में जितना भी बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको बहुत अच्छे से निकाल देता है, आपकी डायबिटीज को कंट्रोल करता है और साथ में आपकी स्किन पर एजिंग नहीं आने देता समय से पहले, आपके बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं। इसके बाद हम अपना तीसरा इंग्रेडिएंट लेंगे अखरोट। आप दो गिरी अखरोट की ले लीजिए। अखरोट क्या करता है, आपके शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। हड्डियों की कमजोरी हो, गठिया हो, उसको दूर करता है। आपके पेट को बहुत अच्छे से साफ करता है, आपके पाचन तंत्र को दुरुस्त करता है, आपकी जो डाइजेशन पावर है उसको बढ़ाता है। इसके साथ साथ आपके स्किन पर एजिंग नहीं आने देता, बालों के लिए बहुत अच्छा है। आपने देखा होगा जब आप अखरोट को तोड़ते हैं तो बिल्कुल आपके दिमाग की शेप जैसा होता है ना, तो वो आपके माइंड को शार्प बहुत अच्छे से करता है। और सबसे बड़ी बात, जो आज आपको मैं ये रेमेडी बता रही हूँ, ये आपको बिल्कुल भी मोटा नहीं करने वाली, वजन आपका बिल्कुल भी नहीं बढ़ाएगी। इसके साथ हमारा चौथा इंग्रेडिएंट है वो है एक छोटी इलायची, हरी इलायची। हरी इलायची क्या करती है, आपके पाचन रस को बढ़ा देती है, बूस्ट कर देती है। तो जितना भी आपके शरीर में आप जो खा रहे हैं वो अच्छे से आपको पचना शुरू हो जाएगा, आपकी डाइजेशन पावर को बूस्ट करती है और साथ में आपके शरीर में जितना भी बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल है या फैट है उसको रिड्यूस करती है। इसके बाद अपना हम लास्ट इंग्रेडिएंट लेने वाले हैं एक गिलास दूध। अब आपने क्या करना है, एक बर्तन में एक गिलास दूध डालना है। उसके बाद आपने छुआरे, अंजीर, इलायची और अखरोट इसमें ऐड कर देना है। अब इनको अच्छे से उबाल लेना है। जब ये दूध अच्छे से उबल जाए तो आप इसमें धागे वाली मिश्री एक चम्मच ऐड कर लीजिए। उसको अच्छे से मिक्स करिए और इसको एक बाउल में निकाल लीजिए। अब आपकी ये खीर बनकर तैयार हो गई है। तो आपको इस खीर को खाना है। कब खाना है? रात को सोने से आधा घंटा पहले, खाना खाने के एक घंटे बाद आपको इस खीर का सेवन करना है। जितनी भी हमने इसमें चीजें ऐड करनी है उसको आपको अच्छे से चबाना है और दूध आपको पी लेना है। तो ये खीर अगर आप हफ्ते में एक दिन भी खाते हैं तो आपकी ये जितनी भी तकलीफें हैं आपके शरीर से जुड़ी वो बिल्कुल दूर हो जाएंगी। तो आज से इसका सेवन करें। अगर अपने बच्चे को आप दे रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी कम कर दें सारी चीजों की। जिनको भी डायबिटीज है वो इसमें मिश्री ऐड ना करें, वो बल्कि ऐसे ही इसको इनटेक करें, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। आपको इससे क्या फ़ायदा मिला या आपने इसको ट्राई किया या नहीं किया, मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपके प्यारे से कमेंट का वेट करूंगी। ऐसी ही बेहतरीन वीडियोस देखने के मेरे साथ जुड़े रहें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care and stay healthy. Love you all.